हे गाइस देखो आज की डेट में Market में भयंकर तेज़ी देखने को मिली है सर, चाहे वो मिड कैप हो, स्मॉल कैप हो, कुछ भी हो, सभी में अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिला है आज। और ये है sir Nifty mid cap. Nifty mid cap sir आज three percent, two point five percent से लेकर थ्री परसेंट तक भागता हुआ नजर आया, ऐसा है। सबसे पहले तो अगर आप देखोगे, देखो इसका चार्ट पैटर्न क्या कहता है सर, देखो इसका चार्ट पैटर्न कहता है निफ्टी मिड कैप हंड्रेड का कि भाई एक तो सबसे बड़ा वाला कैंडल रहेगा, टेक्निकली देखो एक तो सबसे बड़ा वाला कैंडल रहेगा जिसमें बेरिश बहुत ज़्यादा रहेंगे सर, मतलब यहाँ पर ना बेचने वाले लोग सभी लोग रहेंगे और किसी न किसी तरीके से खबर आते हुए नजर आएगी। उसके बाद सर फिर जो है मतलब तेजी देखने को मिलेगी और धीरे धीरे Market ऊपर जाएगा। सेम यहाँ पर भी आपको देखने को मिला एक बड़ा सा कैंडल बना जो कि लगभग सर मतलब बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पर बिकवाली किए, कुछ ना कुछ खबर आए, फिर वो ऊपर जाता हुआ नजर आया। फिर यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सर सेम यहाँ पर भी देखने को मिला, यहाँ पर भी आपको देखने को मिला, यहाँ पर भी सेम देखिए तो सर एक बड़ा सा कैंडल बनता हुआ नजर आया, जहाँ पर सर देखोगे तो सर सेलर्स बहुत ज़्यादा हावी हो गए थे। और फिर यहाँ पर अगर आप देखोगे जिस तरीके से हर बार एक रेड कैंडल के बाद एक यहाँ देख सकते हो ग्रीन कैंडल बनता हुआ नजर आता है, वो भी स्ट्रॉन्ग बायर और स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ देख सकते हो। एज इट इज आपको हर जगह आपको देखने को मिलेगा सर, देख लीजिए सेम पैटर्न ये फॉलो करता हुआ नजर आ रहा है। आज मतलब तीन परसेंट तक का रैली आपको देखने को मिला सर सारे में। निफ्टी अगर आप देखोगे मिड कैप में, निफ्टी स्मॉल कैप में देखोगे, हंड्रेड की बात कर रहा हूँ, निफ्टी स्मॉल कैप फिफ्टी में देखोगे तो सर वो तो तीन चार परसेंट भागता हुआ नजर आया। ऐसे ऐसे तेजी देखने को मिले हैं सर आज की डेट में। और Nifty small cap sir, mid cap के बाद स्मॉल कैप, ये तो सर आज जो है फोर परसेंट भागता हुआ नजर आया। कितना? फोर परसेंट भागता हुआ नजर आया नीचे से, मतलब आप देख ही रहे हो कितना स्ट्रॉन्ग कैंडल बनता हुआ नजर आया। जिस तरीके से सर बेरिश हावी हो रहे थे, लोगों ने एकदम खरीदना स्टार्ट कर दिया, जोर शोर से खरीदना स्टार्ट कर दिया। अगर वहाँ नहीं समझ में आया आप लोगों को तो आप इस तरीके से यहाँ पर भी देख सकते हो, थ्री परसेंट से भी आपको ज़्यादा तेज़ी देखने को मिला, ठीक है। बीएसई स्मॉल कैप में एक और चीज़, ये हंड्रेड है सर, ये हंड्रेड है, BSE small cap hundred. BSE small cap मैं आपको बोलूँगा सर फिफ्टी में जाकर देखिए तो सर वो तो चार परसेंट भागता हुआ नजर आ गया, चार परसेंट भागता हुआ नजर आया, इतनी मजबूत तेजी आपको देखने को मिली सर। तो सर हुआ क्या यहाँ पर बताया जा रहा सेंसेक्स निफ्टी गेन, ठीक है, अमिड ब्रॉड बेस्ड बाइंग आपको देखने को मिला। जो एनालिस्ट एडवाइस कर रहे थे अवॉइडिंग एग्रेसिव बिट्स आपको देखने को मिला था। देखिए समझने की कोशिश कीजिए सर, जब आप चीज़ों को बेचते हो, हाँ भाई बेचते हो, तो सर कोई खरीदने के लिए रेडी होना चाहिए तभी तो आप बेच पाओगे। हाँ Market में अगर आप देखोगे तो सर अच्छे अच्छे स्टॉक्स लगभग जो है थर्टी फाइव परसेंट के डिस्काउंट में देखने को मिल रहे हैं, मतलब हाई से सारे स्टॉक्स थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट या कुछ तो फोर्टी परसेंट भी गिरे हुए हैं सर। और अगर आप देखोगे तो लास्ट वर्किंग डे में तीन दिन के अंदर से इतना गिरावट हुआ, इतना गिरावट हुआ कि Market को और लगभग अगर आप देखोगे ना कि मतलब जो है डिस्काउंट करता हुआ नजर आ रहा है, मतलब फेयर वैल्यू पे जाता हुआ नजर आ रहा है। और इसी की वजह से सर कुछ कुछ ऐसे लोग हैं ना सर जहां पर उन लोगों ने दबा के खरीदना स्टार्ट कर दिया। जब शेयर कम भाव में मिलता है तो कुछ लोगों ने खरीदना स्टार्ट कर दिया। अब देखो कुछ कल परसों कुछ लोगों ने मतलब जो है आ, कमेंट किया था, ये बताया था, जानकारी दिया था, सर मैंने सब कुछ बेच दिया।
सब कुछ बेच दिया। कुछ दिन से बाजार गिर रहा था, बहुत ज़्यादा डर लगा, मैंने बेच दिया करके। कुछ लोगों ने कहा हाँ भाई मैंने तो आधा पैसा निकाल लिया, हाँ भाई मैं तो डर रहा हूँ क्या करूँ, बहुत सारे लोग इस तरीके से बोल रहे थे, कमेंट कर रहे थे। इससे साफ साफ पता चलता है कि भाई जिस तरीके से लोग बिकवाली कर रहे हैं उस तरीके से लोग खरीदने के लिए भी तैयार हैं सर, और जब तक बायर्स हैं तब तक market चलता हुआ नजर आएगा। तो आज जब market भागता हुआ नजर आया सर, तो लोगों ने यहाँ पर पैसा भी बनाया, ठीक है। बताया ज़रा एट लाख करोड़ market में जिस तरीके से आज के डेट में तेज़ी देखने को मिले, तो यहाँ पर सर लोगों ने पैसा भी बनाया। तो ये क्या होता है सर, बुल एंड बेयर। अगर आप डर गए तो सर आप गए, आप डर गए तो गए सर, आपके लिए कोई रास्ता नहीं है, इस, इस दुनिया में कोई जगह नहीं है कहीं पर भी सर। अगर आप थोड़े बहुत डटे रहते हो कि नहीं भाई गिरा तो क्या हुआ, मैं डटे रहूँगा, कंपनी अच्छी होनी है। देखो सबसे एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा कि लोग खरीदते गलत चीज़ है सर। लोगों को चाहिए पानी, लेकिन लोग खरीद लेते हैं सर अलग चीज़। जो चाहिए वो खरीदो, कभी नुकसान नहीं होगा। लोग क्या करते हैं, स्टॉक खरीदते हैं। क्या आपको स्टॉक चाहिए भाई? नहीं। स्टॉक किसको चाहिए भाई? किसी को स्टॉक नहीं चाहिए। कंपनी पे ध्यान दो भाई, कंपनी पे समझने की कोशिश कीजिए। मैं आपको बताता हूँ, मेरी मान लेते हैं कि एक कंपनी है, मान लेते हैं मेरी कंपनी है सर, ठीक है। अब इसका मान लेते हैं नाम है एबीसी। अब मैं काफ़ी अच्छा मैन्युफैक्चर कर रहा हूँ, market में सेल्स भी हो रहा है, सब कुछ ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं। स्टॉक market में सडन पता नहीं कुछ हो गया, सडन पता नहीं कुछ हो गया, और मेरा शेयर का प्राइस था सौ रुपये सर। सडन स्टॉक market में कुछ हो गया, किसी ने जैसे मान लेते हैं हिंडनबर्ग की तरफ से, है कि नहीं है, या इंटरेस्ट रेट कट होने लगा, या कुछ हो गया, इस तरीके से कुछ हो गया करके मान लेते हैं, ठीक है। और उसको जैसे market धड़ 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 गिरने लगा, और जो स्टॉक का प्राइस है ना सर, ये सौ रुपये वाला, ये गिर के सर मान लेते हो चालीस रुपये पे आ गया, चालीस रुपये पे आ गया, आ गया नहीं, स्टॉक का प्राइस हंड्रेड रुपीज़ से फोर्टी रुपीज़ पे आ गया। लेकिन सर बिजनेस तो ठीक चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। कभी कभी मंदी में भी कुछ ऐसे बिजनेस हैं जो सक्सेसफुली रन करते हैं सर, वो भी विदाउट हैविंग एनी लॉस, है कि नहीं है, आराम से चलते हैं सर। तो सर बिजनेस तो अच्छा खासा चल रहा है, लेकिन गिर गया स्टॉक का प्राइस, गिर गया कि नहीं गिर गया सर, ऐसा हो गया। तो अब क्या होगा कि लोग डर जाएंगे, स्टॉक market गिर गया। अरे भाई हमने स्टॉक में पैसा नहीं लगाया, हमने बिजनेस में पैसा लगाया। बिजनेस एज it is जैसे पहले चल रहा था ना, एज बिफोर वैसे ही चल रहा है अभी भी, लेकिन लोग डर गए भाई। क्यों? क्योंकि लोगों ने प्राइस को खरीदा सर। लोगों को बिजनेस से मतलब नहीं है, भले ही पूरी दुनिया इंडिया के जितने भी बिजनेस हैं वो सब डूब जाए, खत्म हो जाए, लोगों को मतलब नहीं है। स्टॉक का प्राइस भागना चाहिए सर, लोग पैसा लगाने के लिए तैयार हैं यहाँ पर, याद रखिए। तो ये गलत चीज़ें होती है सर, हमें स्टॉक के प्राइस को नहीं देखना है, हमें बिजनेस को देखना है सर। बिजनेस को देखेगा तो कभी नुकसान आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया सर स्मॉल कैप की बात। मिड कैप की बात करते हैं तो ये भी देख सकते हैं कि ऑल टाइम हाई पे जाके बंद हुआ सर, ऑल टाइम हाई पे जाके बंद हुआ। ये small cap mid cap index मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि small cap mid cap index क्या होता है सर कि ये जिस तरीके से गिरते हैं उसी तरीके से रिकवर भी करते हैं। अभी भी ऑल टाइम हाई से देखते हो तो छः सात परसेंट जिस तरीके से गिरे हुए हैं, हो सकता है इनको रिकवर होने में थोड़ा टाइम लगे, या हम बोल सकते हैं कि थोड़ा एक बाउंस बैक आपको देखने को मिला। आज एक दिन की तेजी देख के कुछ भी नहीं डिसाइड हो सकता कि market सब कुछ ठीक ठाक हो गया, ये डिसाइड नहीं हो सकता सर। जब तक बायर है market स्टेबल है, बायर चले जाएंगे market फिर गिर जाएगा। अभी देखिए एक्सपर्ट ने पहले ही बोल रखा है, एक्सपर्ट ने पहले ही बोल रखा है, आज की बात नहीं, पहले ही बोल रखा है कि भाई निफ्टी जो है ना ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जाने वाला है।
2025 में, सॉरी 2025 में अगर आप देखोगे तो भाई यहाँ पर निफ्टी 25,000 जाने वाला है। अब लोग डर रहे हैं market गिर जाएगा। भाई market उन लोगों के लिए गिर रहा है जो लोग ट्रेडर हैं, जो लोग मतलब market में एज ए गैम्बलिंग कर रहे हैं, उन लोगों के लिए market नहीं गिरता कभी भी, जो कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है। ऐसा है, कहीं भी अगर आप देखेंगे तो हर जगह आपको बताया जा रहा 25,000 जाता हुआ नजर आ जाएगा। आईसीआईसीआई डायरेक्ट रिसर्च ने भी यहाँ पर बोल रखा है भाई, चारों तरफ से भी कहीं से भी अगर आप देखोगे तो मतलब उनका टारगेट है कि 2025 आराम से 2030 तक अगर आप देखोगे तो सर निफ्टी जो अगर आप देख रहे हो ना सर, वो यहाँ से पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार भी चला जाएगा, कितना 50,000 चला जाएगा। लेकिन क्या हमारे पास इतनी हिम्मत है कि हम 2030 तक वेट कर सकते हैं, पेशेंस रख सकते हैं? नहीं भाई, हम तो अमीर बाप के बेटे हैं, हमें एक दिन के अंदर ही पैसा डबल चाहिए, और नहीं चला तो भाई हम कुछ भी कर लेंगे, उल्टा फुल्टा कुछ भी हो सकता है। ज़्यादातर लोग यही चाहते हैं कि एक दिन के अंदर पैसा डबल करना है, दो दिन के अंदर करना है। मैं एक साल से बैठा हुआ हूँ, कुछ प्रॉफिट ही नहीं मिल रहा, दो साल से बैठा हुआ मजाक है क्या, पैसा ही नहीं मिला, तीन साल हो गए भाई पैसा ही नहीं मिला। अब भाई तुम कौन से खेत के मूली हो यार। हाँ, तीन साल से अगर आप देखो तो बड़े बड़े स्टॉक्स चले ही नहीं, रिलायंस चला ही नहीं, इन्फोसिस चला ही नहीं, टीसीएस चला ही नहीं, बड़े बड़े अच्छे अच्छे स्टॉक्स नहीं चले हैं करके। हाँ, यूपीएल चला ही नहीं है, यूपीएल के साथ साथ ये लुपिन चला ही नहीं है, बड़े बड़े अच्छे अच्छे स्टॉक्स चले ही नहीं करके। और लोग बोले हैं सर मैं दो साल से बैठा हुआ, तीन साल से बैठा हुआ, देखो स्टॉक market है ही एक, एक ऐसी चीज़ जहाँ पर लॉन्ग टर्म बैठना है। तो निफ्टी 25,000 जाने वाला है 2025 में, ठीक है, 25,000 भी नहीं जाता है सर, मान लेते हैं ट्वेंटी, मतलब 24,500 भी तो चला जाएगा ना। इतना उम्मीद है कि निफ्टी जब भी जाएगा तो ऊपर भी जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए है सर ये खबर, शॉर्ट टर्म के लिए नहीं। और सबसे बड़ी बात तो ये है सर कि सर अभी इलेक्शन, इलेक्शन का पावर तो हम लोगों ने देखा ही नहीं है सर, है कि नहीं है। निफ्टी कहाँ जाएगा वो बात अलग है, लेकिन सर इलेक्शन, इलेक्शन में कुछ भी हो सकता है सर। और याद रखिएगा, ये खबर तो आप लोगों ने सुना ही होगा सर कि अगर बीजेपी गवर्नमेंट जीत जाती है तो market में कम से कम 25, मतलब नहीं, बीजेपी गवर्नमेंट अगर हार जाती है, ठीक है, तो सर market कम से कम 30% तक क्रैश हो सकता है। लेकिन अगर बीजेपी गवर्नमेंट जीत जाती है तो ये भी तो माना जाएगा कि market में काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है सर, है कि नहीं। तो अगर अभी देखोगे ये एसबीआई का जो प्रॉब्लम चल रहा है सुप्रीम कोर्ट की वजह से, इस वजह से थोड़ा मामला अटका हुआ है सर, ऐसा कि किसको कितने, मतलब कितने लोगों ने कितना ज़्यादा फंड दिया है किस पार्टी को, वहाँ पर मामला अटका हुआ है। जैसे वो क्लियर होता हुआ नजर आया, क्योंकि सर बीजेपी को ही सबसे ज़्यादा फंड मिला है, लगभग 5000 करोड़ रुपए मिला है सर, 5000 करोड़ रुपए केवल बीजेपी को मिला है, और कांग्रेस को केवल 800 करोड़ रुपए मिला है सर, 800 या 1000। हाँ, तो इससे ये पता चलता है कि हाँ सर, इससे ये पता चलता है कि बीजेपी की, बीजेपी को ज़्यादातर सपोर्ट आज से ही कर रहा है, वो भी इनडायरेक्ट और अलग तरीके से फंड देकर, क्योंकि सर इलेक्शन में बहुत ज़्यादा पैसे की भी तो ज़रूरत होगी ना, फंड की रिक्वायरमेंट होगी ना सर। तो उसी तरीके से यहाँ पर बहुत सारे पार्टी लोग हैं जो फाइव थाउजेंड करोड़ को, तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर एसबीआई को डांट लगाया है कि किसने कितना कितना ज़्यादा जो बॉन्ड खरीदा है तुम्हारा और वो कितना कितना जो है किसने किसने दिया है वो बताओ मुझे करके, क्योंकि ये देश के हित में होना चाहिए। तो अगर बीजेपी गवर्नमेंट रूलिंग पार्टी मतलब एक बार जीत जाती है तो सर Market में वापस आपको जो है ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लेवल देखने को मिल रहा है ना, अगले पाँच साल में सर ये तीस हज़ार का भी लेवल देखने को मिल सकता है। लेकिन याद रखिए स्टॉक Market केवल लॉन्ग टर्म का ही खेल होता है, शॉर्ट टर्म में सर कुछ भी नहीं होता, कुछ का मतलब कुछ भी नहीं होता सर। मतलब मुझे तो खुद ही शर्म आती है कि तीस दिन काम करने के बाद सर एक दिन सैलरी मिलती है, और वो इस, इस एक दिन जो सैलरी मिलती है सर उससे भी घर ठीक से नहीं चल पाता है लोगों का। हाँ, ये चाहते हैं कि डेली प्रॉफिट कर ले भाई, ये चाहते हैं कि मैं करोड़ों कमा लूँ Market में। ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होता। सेफ रहिए, अच्छे स्टॉक्स में एकदम लंबे समय तक टिके रहिए।